नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मुईनी त्यागी और आप देख रहे हैं बिस्तक आज की काम की खबर में हम बात करने वाले हैं फिक्स डिपॉजिट की यानि की FD FD को लंबे समय से एक सुरक्षित निवेश का विकल्प माना जाता है लोग पुराने जबाने से ही FD में निवेश करते हैं क्योंकि ये सबसे जादा सुरक्षित है और इसके साथ ही इसमें मिलने वाला जो रिटर्न है वो भी एक तैप होता है यानि की आपको उतना ही रिटर्न मिलेगा या आपको पहले ही पता चल जाता है जब आप FD को इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं या जब आप एक बार अपनी FD खुलवाते हैं आपको उसी दिन पर दचल जाता है कि आपको आने वाले 5 सालों में या जितने समय के लिए आपने अपनी FD खुलवाई है उसमें आपको कितना रिटर्न मिलने वाला है इसके साथ ही इसमें सरकार की गैरंटी है तो आपका पैसा इसमें पूरी तरह से सुरक्षित भी रहता है लेकिन ये तो हुए वो फाइदे जो सब को पता है आज हम आपको FD के कुछ ऐसे फाइदे भी बताएंगे जिनके बारे में जानतर लोगों को नहीं पता है तो चलिए शुरुवात करते हैं Tax Saving FD यानि कि 5 साल की FD में निवेश करने पर आपको आयकर में भी छूट मिलती है इसमें जमा मूलक पैसे के साथ ही ब्यास पर भी आपको कोई Tax नहीं देना होता इसके साथ ही अगर आपको जरूरत पढ़ती है तो आप FD पर लोन भी ले सकते हैं यानि कि आपको आसाम यानि कि होम लोन से भी कम दरों पर परसनल लोन से भी कम दरों पर आपको FD पर परसनल लोन मिल जाता है। और इसके लिए आप इसको अपनी सहुलियत के हिसाब से चुका भी सकते हैं। आप FD की वैल्यू का 90 फीजदी तक लोन ले सकते हैं। यानि कि अगर आपकी FD की कीमत 1.500,000 रुपए है तो आपको 1.35,000 रुपए तक का लोन मिल सकता है वहीं इस लोन पर आपको FD पर मिलने वाले ब्याज से 1-2 फीज़दी जादा ही ब्याज चुकाना होगा यानि कि अगर आपकी FD पर आपको 4 फीज़दी का ब्याज मिल रहा है तो आपको 6 फीज़दी की दर पर लोन मिल सकता है FD का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इसमें आपको शुरुआत में ही बता दिया जाता है कि FD कराने पर आपको आपकी मिचॉरिटी के टाइम पर कितना पैसा मिलेगा ये ना तो कम होता है और ना ही जादा यानि कि इसमें रिस्क का कोई भी फैक्टर है ही नहीं इसके साथ ही FD में एक और बड़ा फाइदा है और वो है लिक्विडिटी इसका मतलब है कि इसमें आप जरूरत पढ़ने पर पैसे निकाल सकते हैं यानि कि आप अपनी FD को जरूरत पढ़ने पर कभी भी तुड़वा सकते हैं हाला कि ऐसा करने पर बैंक आप से कुछ चार्ड जरूर वसूलता है लेकिन वो काफी कम होते हैं आज कल के बदलते दौर के साथ साथ कई बैंक्स यानि कि प्राइवेट सेक्टर के कई बैंक्स FD के साथ साथ लोगों को फ्री हेल्थ इंशॉरंस की सुविधा भी दे रहे हैं जैसे की HDFC बैंक, DCV बैंक और ICIC बैंक अपने ग्रहाकों कोड फिक्स देबाजित के साथ इंशॉरंस ओफर कर रहे हैं ऐसे में अगर आप इन बैंकों में FD कराते हैं तो आपको फ्री में हेल्थ इंशॉरंस भी मिल जाएगा इतना ही नहीं, डिजिटल होते देश में बैंक की भी कई सुविधाएं डिजिटल चल रहे हैं और देश को आगे बढ़ाने में बैंकिंग सेक्टर का सबसे बड़ा युगदान रहता है तो इसी चीज को मद्दे नजर रखते हुए बैंकों ने FD पर क्रेडिट कार्ड देने की सुविधा भी शुरू की है यानि कि अगर आप किसी बैंक में FD खुलवाते हैं तो कुछ बैंक आपको क्रेडिट कार्ड फ्री में भी ओफर कर सकते हैं बैंक में FD की रखम का 80-50 सी पीजदी तक क्रेडिट लिमिट वाला क्रेडिट कार्ड आपको मिल सकता है ऐसा ओफर उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिनका कोई क्रेडिट स्कोर नहीं है या फिर उनका क्रेडिट स्कोर बहुत लो है FD पर credit card लेने से ये bank आपके deposit को credit card से किये गए खर्च के लिए security के तौर पर रखते हैं ये तो हमने आपको शुरू में ही बता दिया कि FD सबसे ज़्यादा सुरक्षित और बहतर निवेश का option है अगर आप कोई भी अपने पैसे के साथ risk नहीं लेना चाते तो लेकिन अगर मान लिजे किसी भी condition में bank default कर जाता है या फिर bank में कोई दिक्कत आ जाती है या फिर default करने पर आपके पैसे का क्या होगा अगर आप ये सोच रहे हैं तो इसके लिए भी आपको खबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि fix deposit पर आपको 5 लाग रुपए तक की बीमा सुविधा मिलती है यानि की bank default केस में भी आपको 5 लाग रुपए तक मिल जाएंगे तो ये थे fix deposit से जुड़े वो फायदे जिनके बारे में शायद आप कही ना कही नहीं जानते हो लेकिन इनका फायदा आप अब जरूर ले सकते हैं और ये थी हमारी आज की काम की खबर ऐसी ही कुछ खबरों के लिए देखते रहे बस तक और जुड़े रहे हमारे साथ